Bonus issue. Sir bonus issue क्या होता है? अब आपको पता है बोनस, बोनस का मतलब एक तरीके से कह लो आप गिफ्ट कह लो। बोनस का मतलब क्या होता है, एक तरीके से आपको गिफ्ट मिला। आप कहीं जॉब वगैरह करते हो तो बोलते हैं कि भैया दिवाली में बोनस मिल गया, या जो फेस्टिवल कस्टमरी होता है उसके अकॉर्डिंग आपको बोनस मिल गया। क्या उस बोनस के बदले आप उनको पैसे देते हो? नहीं देते हो। या जिस किसी ने गिफ्ट दिया क्या उस गिफ्ट के बदले आप पैसे दोगे? नहीं दोगे। और ये गिफ्ट या बोनस क्यों दिया जाता है और कब दिया जाता है? ये जब सामने वाला पर्सन बहुत ही हैप्पी होगा तभी देगा आपको गिफ्ट, या वो परेशान है और आपको गिफ्ट बांटता रहेगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। जब बहुत ज्यादा खुश होगा कोई पर्सन तभी आपको गिफ्ट दे सकता है। सेम कंपनी आपको एक्स वाई जेड अगर आपको बोनस, क्योंकि बोनस को मैंने डिफाइन किया गिफ्ट से, अगर एक्स वाई जेड कंपनी बहुत ज़्यादा खुश है तभी आपको बोनस दे सकता है। और खुश कब हो सकता है ये? जब इसके पास खूब सारा एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो जाए। कंपनी का खुशी का एक ही राज है और वो राज है इसका प्रॉफिट। अगर खूब सारा प्रॉफिट आ जाए तो कंपनी बोले बढ़िया है, चलो बोनस दे दिया जाए। अब बोनस जब देगा तो बोनस में कुछ भी दे सकता है। तो यहाँ पे लेकिन यहाँ कॉन्सेप्ट जो सीख रहे हैं, बोनस में आपको दिया जाएगा सर शेयर दिया जाएगा। एक तो शेयर दिया जाएगा, और कौन से शेयर दिया जाएगा? न्यू शेयर। लो भाई तुम्हें पाँच शेयर दिए, ले लो, रख लो। और ये किसको देगा? हमेशा एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि नए को देगा, एग्जिस्टिंग को। दूसरा ये क्या कर सकता है, भैया मैंने दस रुपए का शेयर था, दस में से मैंने सिर्फ छह रुपए कॉल किया, अभी चार मांगना बाकी था, तो ये जो चार रुपए जो बच गए इसको बोल दे चल भाई तेरे ये चार रुपए माफ हो गए, इसको मैं भर दूंगा। तो ये भी कहीं ना कहीं बोनस ही होता है, समझ रहे हो ना। तो बोनस दो टाइप के हो गए, एक तो हम आपको पूरे शेयर देने वाले हैं, और एक अगर कोई आपका पार्टली पेड अप शेयर है तो हम उसको अपने पास से फुल्ली पेड अप बना देंगे, ठीक है ना। तो जो फ्री वाला शेयर आपको दिया जाएगा तो ऐसा नहीं है कि मैंने बोला चार रुपए तुम्हारे मैं पेड करूंगा बाकी के छह तुम्हें देना है। उस केस के अंदर लॉ कहता है जब तुम फ्री शेयर दोगे तो पूरे दस वाले ही देने होंगे, फुल्ली पेड अप शेयर होने चाहिए।
यहाँ पे ऐसा नहीं करना कि चार रुपए का तो फ्री दे दिया, ऐसे तो लालच में वो फंस जाएगा, फिर छह रुपए वो दे नहीं पाएगा। तो आप company bonus share, company bonus share कब इशू करती है? जब कंपनी का बहुत ह्यूज प्रॉफिट हो जाता है, सरप्लस हो जाता है, तो bonus share. Bonus share issue किसको करेगी सर? एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को करेगी। क्या ये bonus share प्रीमियम पे, प्रीमियम पे भी होता है, लेकिन वो कोई लॉजिक नहीं है, नॉर्मली पार पे ही होगा। क्या सर ये bonus share जिस शेयर होल्डर को मिला है वो बेच सकता है फ्यूचर में? बिल्कुल बेच सकता है, क्योंकि जो चीज़ें आपको दे दी गई है वो आप बेचिए रखिए, वो आपकी इच्छा है। और bonus share भी रेशो में मिलेगा, जैसे जिसके पास चार शेयर थे उसको एक फ्री का शेयर मिलेगा, जैसे कि अभी हमने राइट शेयर में देखा, ठीक है ना। और बोनस बेसिकली दिया क्यों जाता है, इसके पीछे दो कारण होता है। मैं रियलिटी ऑफ मार्केट बताऊं तो जैसे मान लो दो हजार रुपए का एक शेयर का प्राइस है मार्केट में, ठीक है, तो कंपनी जैसे ही bonus share देगी ना वन इज टू वन में, तो इसका शेयर प्राइस ही एक हजार हो जाएगा। कितने हो गए इसका शेयर का प्राइस? एक हजार। तो आप सिंपली सोचो यार, पहले आपके पास एक शेयर था तो प्राइस क्या था, अब आपको मैंने बोला एक फ्री में दिया तो आपके पास कितने शेयर हो गए, लेकिन मार्केट में उसका भाव तो कितना हो गया, एक हजार हो गया। तो आपके तो अल्टीमेटली देखा जाए तो आपके पास तो दो हजार की वैल्यू है। होता यही है सच्चाई में। और इसके बाद फिर ये शेयर जब बढ़ता है ना धीरे धीरे ऊपर, क्योंकि जब हजार का हुआ, क्योंकि कंपनी का स-, जो शेयर्स का प्राइस बहुत बड़ा हो जाता है तो उसके अंदर लोग बाग ट्रेडिंग कम करते हैं। ट्रेडिंग का मतलब उसके अंदर पर्सन बहुत कम इंटरेस्टेड होते हैं। जैसे एमआरएफ का शेयर मेरे ख्याल एक लाख बीस हजार रुपए का है, तो अब आपके पास एक लाख बीस हजार रुपए होंगे तब उसके शेयर को कभी खरीदने का सोचोगे। लेकिन एक कंपनी का शेयर मान लेते हैं पचास रुपए का है तो वो आप खरीद लोगे। तो इसलिए वो क्या करते हैं, दो टाइप से अपने शेयर्स के प्राइस को गिराते हैं, एक स्प्लिट करके और एक बोनस। तो हम बोनस के अंदर क्या होता है, फर्क इतना होता है, बोनस के अंदर आपका फेस वैल्यू कम नहीं होता, फेस वैल्यू वही रहेगा दस का दस, कि इन केस आज कंपनी बंद हो जाती है तो आपको दो शेयर के बदले प्राइस मिलेगा, ठीक है ना। अ, कुशल कह रहे हैं सर एक लाख पचास हजार हो गया एमआरएफ का, हो गया होगा बहुत तेजी से, क्योंकि मार्केट ऊपर जा रही है तो प्राइस तो बढ़ ही रहा है देखो। तो अब बोनस शेयर्स के कुछ कंप्लाइंसेस हैं जो कि आपको पता होना चाहिए, और bonus share as it is जो हम अभी यहाँ पढ़ेंगे, लॉ में भी पढ़ाया हुआ है, लॉ के सारे रिकॉर्डिंग क्लासेस है, और लॉ के अंदर भी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। कहता है भैया कॉन्सेप्ट ऑफ bonus share क्या है? When a company has large accumulated reserve, reserve का मतलब यहाँ प्रॉफिट से है, which can not distribute as a dividend, जिसको वो डिविडेंड के तौर पे नहीं बांट रहा है, In cash either because of the legal restriction है, क्योंकि उसके पास ना कंप्लायंसेस लगा रखा है कि भैया जो तुम्हारे पास ये पैसा है ना, इस पैसे को कहीं खर्च नहीं करोगे, तुम्हें सिर्फ bonus share ही देना है, तब तो देना ही पड़ेगा। और accounting principle prudence conservative, it is the convert into the surplus capital by the proceeds capitalisation surplus. मतलब सर जो आपका रिजर्व एंड सरप्लस है इसको कन्वर्ट किसमें कर दो, कैपिटल में। सर रिजर्व एंड सरप्लस को कैपिटल में कैसे कन्वर्ट करोगे आप? आपके पास लाइबिलिटी साइड है, ठीक है, यहाँ पे दे रखा है शेयर कैपिटल दो लाख और रिजर्व एंड सरप्लस एक लाख, ऐसे दे रखा है। मैंने बोला भैया तो मैं फ्री के शेयर दूँगा तो मेरा एक लाख खत्म हो जाएगा ना, ये मैं तो यहीं से हिसाब किताब लगाऊँगा, तो एक लाख हो गए जीरो और एक लाख यहाँ हो गए। तो अब देखो जो रिजर्व सरप्लस किसमें बदल गया, तो यही लाइन कह रहा है ये। एंड डिविडेंड कैपिटल अमंग, कहता है कि and divide the capital among the existing share holder in proportionate their share, मतलब उसके रेशियो में उसको दिया जाएगा। Capital head by the issue fully paid bonus share, कौन सा शेयर दिया जाएगा हमेशा, fully paid. The share holder whom these share were allotted have to pay nothing, उसको कुछ पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। कहता है bonus issue to existing member को दिया जाएगा और वो भी कैसे, फ्री ऑफ चार्ज। दूसरा कहता है द बेसिस ऑफ कैरेक्टर, ये सिंपल से कह रखा है bonus are issue to the existing member को होना चाहिए, ऑलवेज फुल्ली पेड अप होना चाहिए, और राइट आपका रिनाउंसिंग नॉट अवेलेबल, कहता है कि इसको रिनाउंस नहीं कर सकते। रिनाउंस का मतलब क्या होता है कि यार मैं बोनस नहीं ले रहा, मेरे बदले मेरे भाई को दे दो ये वाला बोनस, तो ऐसा नहीं होगा। मान लेते हैं बोनस का मतलब गिफ्ट ही है ना, तो आप जहाँ जॉब कर रहे हो तो आप बोलोगे एक काम करो, इस बार दिवाली का गिफ्ट मुझे मत दो, मेरी सिस्टर को दे दो या मेरे ब्रदर को दे दो, तो मका-, मालिक तो ऐसा नहीं बोलेगा ना, बोलेगा भाई तू काम कर रहा है मैं तो तेरे को गिफ्ट दूँगा। तो रिनाउंस का मतलब होता है किसी दूसरे को नहीं दे सकते आप, आप लेके अपने पास फिर चाहो तो उसको बेच दो, उसके नाम पे ट्रांसफर कर दो, वो अलग बात है, ठीक है। आगे क्या कहता है सर, हमारा ये सेक्शन तिरसठ जो है इसके अंदर आ जाता है कंपनीज एक्ट का। क्या कहता है, bonus share कहाँ से करोगे सर, bonus share के लिए पैसा इंतजाम कहाँ से करोगे? कहा गया भैया फ्री रिजर्व से कर सकते हैं, सिक्योरिटी प्रीमियम से कर सकते हैं, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व से कर सकते हैं, दैट इज सीआरआर से। यानी bonus share को आप पेमेंट कहाँ कहाँ से कर सकते हो। अब ऐसा नहीं है कि मैंने एसेट्स बेच दिया और बोलूँगा मैं bonus share दूँगा, नहीं, आपके पास यहाँ पे पैसे होंगे तभी दे सकते हो। However, issue bonus share are shall not be made by the capitalization reserve। कहता है कैपिटलाइजेशन रिजर्व से नहीं हो सकता, ये रिवैल्यूएशन एसेट्स के रिजर्व से नहीं हो सकता। यानी वो अगर आपका कोई ऐसा प्रॉफिट आपके पास पड़ा है जो कि क्रिटिकल है और आपने किसी स्पेशल काम के लिए रखा हुआ है, उस पैसे को bonus share देने में यूज मत करना, उसको तो वहीं करना होगा। ये हमारा सेक्शन तिरसठ कहता है कंपनीज एक्ट का।
आगे क्या कहता है, सोर्स पार्टली पेड, एक तो हम ये भी कर सकते हैं जो पार्टली पेड है उसको फुल्ली पेड बनाने का काम भी किया जा सकता है। सरप्लस प्रॉफिट जो भी है, अनअप्रोप्रिएटेड पार्ट, जितना हमने बांट दिया है उसको नहीं, बचा हुआ है। Any type of reserve, surplus, unappropriated part, any type of reserve, मतलब कहने का मतलब है ये सारे के सारे जितने पॉइंट्स आपको दिख रहा है इसको बोनस इशू में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। Debenture redemption reserve as on as जो भी दे रखा है। Security premium account, capital redemption reserve account can not be utilise make a partly paid up to fully paid up. एक बात ध्यान रखना होगा, जो हम पार्टली पेड अप से फुल्ली पेड अप बनाते हैं शेयर, अब मैंने आपको बोला कि मैं आपको एक दस रुपए का bonus share फ्री में दे रहा हूं, तो इस फ्री में देने के लिए मैं जनरल रिजर्व भी यूज कर सकता हूं, सिक्योरिटी प्रीमियम भी यूज कर सकता हूं, फ्री रिजर्व भी यूज कर सकता हूं। तो यहाँ पे आपको सिक्योरिटी प्रीमियम यूज करने की आजादी दी गई है। लेकिन मैंने बोला यार तूने आठ दे रखे हैं, जो तेरे दो रुपए पार्टली पेड अप है उसको मैं दे दूंगा, चिंता मत कर। इस दो रुपए के लिए मैं जनरल रिजर्व यूज कर सकता हूँ, फ्री रिजर्व यूज कर सकता हूँ, सिक्योरिटी प्रीमियम यूज, वही लाइन कहते हैं कि security premium account and capital redemption reserve account यानी CRR can not utilise to making partly paid up to fully paid up के लिए। और अगर हम पूरा शेयर ही दे रहे हैं तो उसके लिए यूज हो सकता है नहीं? जी हो सकता है। Capital reserve is not available for any type of bonus issue as per SEBI guideline. SEBI कहता है भैया जो कैपिटल रिजर्व बनते हैं आपके, जैसे कि आपने कोई एसेट्स बेच दिया, एसेट से पैसा आ गया, उस पैसे को कहीं रखोगे तो वो क्या कहलाएगा? कैपिटल। शेयर फोरफीचर किया, शेयर फोरफीचर को आपने कहां भेजा? कैपिटल। बोला इन सभी को ना bonus share के लिए इस्तेमाल, ये किसकी गाइडलाइंस है सर? सेबी की है, ठीक है। तो कुछ इसके बाद कहता है कंडीशन क्या क्या है बोनस इशू करने के। कंडीशन है भाई आपके ऑथराइज करना चाहिए आर्टिकल। आर्टिकल का मतलब आपका आर्टिकल होता है ए ओ ए, जो आपने अपने सारे रूल एंड रेगुलेशन बना रखे हैं अपने काम करने के। दो ही, एक कहां पे रूल एंड रेगुलेशन बनते हैं कंपनी के, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, ग्यारहवीं क्लास में आपने पढ़ा होगा ये चीजें। तो उसके अंदर लिखा होना चाहिए कि कंपनी के पास पावर है कि वो बोनस इशू कर सकता है। अगर उसमें नहीं लिखा तो नहीं कर पाओगे बोनस इशू। दूसरा, it has on recommendation of board authorise general meeting. General meeting के अंदर बोर्ड को ऑथराइजेशन मिलना चाहिए, यानी सभी शेयर होल्डर बोलने चाहिए कि बोनस इशू दे दो, ठीक है। It has not default any payment interest principal और फिक्स डिपॉजिट डेट और सिक्योरिटी। भैया बोनस इशू कर, आप पता चला कि आपके पास पैसे वैसे है नहीं, आप बैंक का ब्याज भी नहीं भर पा रहे हो, एम्प्लॉय की सैलरी नहीं दे रहे हो, और मार्केट में अपनी गुडविल और अपने नाम को बढ़ाने के लिए बोल रहे हो कि हम इस बार बोनस इशू कर रहे हैं। भाई तुम पहले तो डिफॉल्टी हो, पहले उसके पैसे तो दिए नहीं जा रहे और तुम फ्री के शेयर बोलने की बात करते हो। तो उन्होंने कहा कि ऐसा अगर है तो आप bonus share इशू नहीं कर सकते।
It has not default in respect of payment of statutory due. Statutory due कौन से होते हैं सर? गवर्नमेंट के टैक्स वगैरह, आप इनके भी पेमेंट करो, एम्प्लॉय का, इन सभी का पेमेंट करने में कोई डिफॉल्ट नहीं हो। The partly paid up share if any outstanding date allotment must be made fully paid up. अगर कोई पार्टली पेड अप है उस डेट पे तो उसे फुल्ली पेड अप कर देना, तब बोनस इशू करना है आपको। जैसे मैंने कहा कि भैया मैं बोनस इशू करूंगा, मेरे पास पहले से शेयर कितना था, दो रुपए, तीन रुपए और पांच रुपए, और ये पहले की कहानी चली रही है, ये वाला भी मैंने मांगा नहीं, अब यहाँ पे मेरा मन करता है यार मैं बोनस इशू करूंगा, तो पहले भैया इसको फुल्ली पेड अप करो और फिर बोनस इशू करो। और फुल्ली पेड अप कैसे, या तो उससे शेयर्स के पैसे ले लो या अपने रिजर्व में से उसका कंपनसेट करो। कहता है the compliances with the such other condition may be prescribe. और कोई अगर कानून को लगता है और कानून सेक्शन तिरसठ को लगता है, गवर्नमेंट को लगता है कि भैया कुछ और इसके अंदर होनी चाहिए तो वो होगा, और उस कंडीशन को मानने के बाद फिर आप बोनस इशू करने की तरफ बढ़ोगे। तो अगर मैं सिंपली बताऊं तो बोनस इशू कितने टाइप के हो गए सर? बोनस इशू के अंदर भी मैंने बताया दो टाइप के हैं, एक तो पूरे फुल्ली पेड अप शेयर्स होगा और एक कौन सा शेयर्स होगा सर जो कि पार्टली पेड अप है उसको फुल्ली पेड अप बनाने का काम होगा। हमेशा याद रखना अगर कोई partly paid up shares company में है तो पहले उसको फुल्ली पेड अप बना लेना, उसके बाद बोनस इशू करने की बात करना। बोनस इशू कहाँ से कर सकते हो सर? जनरल रिजर्व से कर सकते हैं, फ्री रिजर्व से कर सकते हैं, सिक्योरिटी प्रीमियम से कर सकते हैं। लेकिन पार्टली पेड अप को फुल्ली पेड अप बनाने के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम और कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व यानी सीआरआर का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इन बातों का ध्यान रखना है। एज इट इज जितने कंडीशन बताए ना, सीधा क्वेश्चन आता है सेक्शन थ्री के कंडीशन बताइए, आठ नंबर में, दस नंबर में, लॉ के पेपर में आता है। इसके अंदर तो आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आएंगे आपके, ठीक है।